नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे रेक्रीटमेंट 2023 के बारे में जिहां दोस्तों रेलवे की तरब से आपको काफी अच्छी-काशी वेकेंसीज देखने को मिली हैं जिनके लिए आप अपना ऑग्रीटमेंट शेलोटम का अच्छी-काशी वेकेंसीज निकाली गई हैं इस तरीके से आपका यहाँ पर exam pattern जो है रहेगा वीडियो को राक्षिक जरूर दिखीगा इस वीडियो में हम सारे के सारे topic को cover करने वाले हैं इसी के साथ में दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से request करना चाहूंगा अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और गंटी के बटन को जरूर दबा लें ताकि इसी तरीकी की latest government jobs की information आपको सबसे पहले मिल सके सबसे पहले आपको इसकी official website पर आजाना है नीचे description box में आपको link मिल जाएगा जहां से आप अपना official notification डाउनलोड कर सकते हैं इस बर्ति के लिए अपना online application form submit कर सकते हैं सो friends देगे यहाँ पर RRC WR Western Railway की तरफ से Apprentice के काफी अच्छी काशी vacancies रखी गई है 3624 total vacancies आपको देखने को मिल जाएंगी जिनके लिए आप अपना online application form submit कर सकते हैं अगर Western Railway Recruitment 2023 के overview के बारे में हम बात के लिए तो organization name आपका Indian Railway Western की तरफ से रहेगा जहां दोस्तो RRC की तरफ से आपकी vacancies को organize करवाए जेगा जोब टाइप आपका जो है आपर central government job रहेगा अपरेंटिन्स के पादेहाँ पर रखे गए जिनके लिए आप अपना online application form submit कर पाएंगे टोटल नमरों vacancies आपको 3624 vacancies देखने को मिल जाएंगी तो काफी अच्छी काशी vacancies रखी गई है जोब लोकेशन आपका जो है Western Railway में आपको job provide की जाएगे इसी के साथ में last date के बारे में बात करने तो देखिए आपके online application form start हो चुके है 26 July 2023 आप सभी के लिए last date रखी जाएगी तो आपको 26 July तक का time दिया जाएगा अपना application form submit करने के लिए official website आपकी rrcwr.com आपकी जो है official website रही कि जिस पर जाकर के आप अपना application form submit कर सकते है दोस्तों यहाँ पर आपको इसका official notification का link मिल जाएगा आप जाकर के download कर लीजेगा यहाँ से आप जो है vacancies चेक कर सकते है अपने trade के हिसाब से अपनी vacancies को check कर पाएंगे के फीटर के लिए total 938 vacancies रखी गई है welder के लिए 386 vacancies है कारपेंटर के लिए 211 vacancies और पेंटर के लिए 213 vacancies आपको देखने को मिल जाएंगे इसे के साथ में diesel mechanic के लिए 219 vacancies रखी गई है electrician के लिए 649 vacancies यहाँ पर रेखने को मिल जाएंगे दश्वी class पास कर चुका है वो candidate हाँ पर आवे दिन कर सकते हैं और minimum जो है आपके 50% mark जो है 10th class में होना बहत जरूरी है इसी के साथ में technical qualification में अगर दोस्तों आपके पास में ITI का certificate है तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं साथी में दोस्तों बात करते हैं इस लिमिट के बारे में तो 15 से 24 साल तक के candidate अपना application को submit कर पाएंगे SCHT candidate को 5 साल के and OBC candidate को 3 साल की government tools के अनुसार age relations मिलने वाले वही PWD and accessment candidate को 10 साल की government tools के अनुसार age में छूट दी जाएगी application fees के बारे में बात के लें तो general OBC and EWS category को 100 रूप application fees जमा करवानी होगी वहीं SCHT, PWD and woman candidate को कोई भी application fees submit करवाने की ज़रत नहीं होगी आप फिर योप कोश्ट अपना application form submit कर सकते हैं and important date के बारे में बात के लें तो आपके online application form 27 जुलाई 2023 से start होगे और आपकी जो last date आप रखी गई है वो 26 जुलाई 2023 रखी गई है and दूस्तो merit list या फिर exam date से समंदे सारी update आपको हमारे official YouTube channel पर देखने को मिल जाएगी सबसे पहले तो उसके लिए channel को subscribe ज़रूर कर ले selection process के बारे में बात करते ही तो देखें आपका यहाँ पर merit list के अधार पर selection process रहेगा then आपका documents verification, medical fitness test और selection process रहेगा so यह आपके कुछ step रहेंगे जिनके अधार पर आपको final selection यहाँ पर दिया जाएगा and दूस्तो salary भी आपको यहाँ पर कास भी अच्सी कासी दी जाएगी साथी में बात करते हैं how to apply के बारे में कि किस तरीके से आप अपना application form submit कर सकते हैं तो देखें दूस्तों यहाँ पर आपको कुछ step provide किये गए हैं आप इनी steps को follow करके easily अपना online application form घर बैठ करके अपने mobile के मैध्यम से submit कर सकते हैं तो अगर आपको अपना online application form submit करने में किसी भी प्रकार की problem का सामना करना पड़ रहा है तो आप मुझी नीचे comment box में next video के लिए message कर सकते हैं मैं आपके लिए जल्दी से एक नई वीडियो ले करके आजाओंगा जिसमां आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपना online application form घर पैट करके अपने mobile के मैध्यम से submit कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको चैनल को subscribe कर लेना है घंटी के बटन को जिरूर तबा लेना है साथी में इस बरती के लिए अपना online application form submit कर सकते हैं तो उम्मिद करता हूं दोस्तो इस बरती से समन्दी सारी की सारी information आप सभी को मिल गई होगी वीडियो किस लगी है नीचे comment करके जरूर बताना वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तों के सार्थ सेर करना बिलकुल मत भूलना अगर हाँ आप हमारी योट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहें तो चैनल को subscribe जरू कर ले और घंटी के बिटन को जरूर दबा ले ताकि इसी तरीकी की latest government jobs की information आपको सबसे पहले मिल सके सो चली प्रेंट्स इस वीडियो में सेफ़ इतना ही मिलता के लिप वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बाइट जैहिन दोस्तों